वहीं खैरागढ़ उपचुनाव के मतदान के चंद दिन बाकी हैं। सभी दलों के दिग्गज चुनाव प्रचार के मैदान में अपने उम्मीदवार के पक्ष में प्रचार कर रहे हैं। सीएम भूपेश बघेल ने कई चुनावी सभा को संबोधित भी किया, तो वहीं बीजेपी की ओर से मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान ने मोर्चा संभाला, अपनी पार्टी के उम्मीदवार की जीत के लिए अपील भी की।
12 अप्रैल को खैरागढ़ में विधानसभा उपचुनाव है। इससे पहले सभी पार्टियों ने जीत के लिए एड़ी चोटी का दम लगा दिया है। कांग्रेस हो या फिर बीजेपी, दोनों ही पार्टियों के स्टार प्रचारक चुनावी मैदान में हैं। एक दूसरे पर तीखे वार पलटवार किए जा रहे हैं। जहां एक तरफ बीजेपी की तरफ से मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान और केंद्रीय मंत्री प्रहलाद पटेल चुनाव प्रचार कर रहे हैं, तो वहीं कांग्रेस की तरफ से सीएम भूपेश बघेल ने मोर्चा संभाल रखा है। ऐसे में प्रदेश कांग्रेस को विकास के नाम पर जीत की आस है। 3 साल का काम बड़ा आधार है। जिला बनाने का वादा फायदेमंद साबित हो सकता है। सरकारी योजनाओं की सफलता को भुनाने की कोशिश होगी। लोधी समाज को साधने की कोशिश होगी। कांग्रेस उम्मीदवार यशोदा वर्मा भी लोधी समाज से आती हैं।
नहीं, देखिए, ये चीज़ है कि कोई भी चुनाव है वो चुनौतीपूर्ण तो रहता है। अब किसी चुनाव को हम लोग हल्के में नहीं लेते, गंभीरता से चुनाव को लड़ते हैं, चाहे वो नगरीय निकाय चुनाव हो चाहे और दूसरे चुनाव हो, सबको हम लोगों ने उतनी गंभीरता से लिया है। इस चुनाव को भी उतना ही गंभीरता से ले रहे हैं। प्रतिष्ठा की बात नहीं है।
तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी की तरफ से चुनाव प्रचार करने पहुंचे मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान ने केंद्र की योजनाओं की जमकर तारीफ की और बीजेपी प्रत्याशी कोमल जंघेल के पक्ष में वोट अपील की।
ऐसे नेता जिनने गरीबों की जिंदगी बदलने का काम किया और 1 रुपया किलो चावल गरीब को खिला के चावल वाले बाबा बन गए। छत्तीसगढ़ की काया पलट दी जिनने, विकास के नए इतिहास रचे, ऐसे हमारे प्रिय नेता पूर्व मुख्यमंत्री आदरणीय डॉक्टर रमन सिंह जी, उनका ताली बजा के अभिनंदन कीजिए। हमारे लोकप्रिय प्रत्याशी, नाम भी कोमल और व्यवहार से भी कोमल।
खैरागढ़ उपचुनाव को 2023 के लिटमस टेस्ट के रूप में भी देखा जा रहा है। कहा जा रहा है कि इस चुनाव के नतीजे ही 2023 का सत्ता निर्धारण करेंगे। शायद यही वजह है कि दोनों ही पार्टियों ने इस सीट पर अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। Team news state.